आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न दिया है किसी धातु के लिए कार्यफलन अर्थात फाई बराबर पाँच इलेक्ट्रॉन वोल्ट है तो उसकी देहली तरंग दैर्ध्य लगभग होगी। यहाँ पे चार विकल्प दिया है। तो आइए हम लोग इस प्रश्न को यहाँ पे हल करते हैं और इसके मान को ज्ञात करते हैं। तो देखिए हमें यहाँ पे कार्यफलन फाई का मान दिया गया है कि पाँच इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, इसको वोल्ट में परिवर्तित कर लेते हैं, हो जाएगा पाँच गुणित एक दशमलव छह गुणित दस की घात ऋण उन्नीस वोल्ट के बराबर। ये जो कार्यफलन होता है इसको हम लोग समझते हैं कि ये होता क्या है। मान लेते हैं कि यह एक धातु है, इस धातु की सतह पे क्या होता है कि मुक्त इलेक्ट्रॉन उपस्थित होते हैं। मुक्त इलेक्ट्रॉन कहने का मतलब होता है कि जो अणु परमाणु जो होते हैं, ठीक है, उसके बाह्य कक्षा में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं उनको हम लोग मुक्त इलेक्ट्रॉन के नाम से जानते हैं। मुक्त इलेक्ट्रॉन कहने का मतलब ये नहीं कि वो इलेक्ट्रॉन जो है अपनी कक्षा को छोड़ दिया हो, ऐसा नहीं होता। तो जो मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं वो धातु की सतह पे सामान्य ताप पर अत्यधिक मात्रा में होता है और ये सतह पर ही इधर उधर घूमते रहते हैं। परंतु जैसे ही हम लोग इसको कार्यफलन के बराबर ऊर्जा प्रदान कर देते हैं तो यह इसकी सतह को छोड़ करके बाहर निकल जाते हैं। इसी यानी कि न्यूनतम ऊर्जा को हम लोग कार्यफलन फाई के नाम से जानते हैं। हमें यहाँ पे ज्ञात करना है कि तरंग दैर्ध्य लैम्डा का मान क्या होगा, जो कि कार्यफलन दे दिया है, ये इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होगा तो उसका कुछ ना कुछ तरंग दैर्ध्य होगा, तो उस देहली तरंग दैर्ध्य को हमें ज्ञात करना है। तो हमारे पास यहाँ पे तरंग दैर्ध्य का मान हो जाएगा कार्यफलन फाई बराबर होता है एच सी बटे तरंग दैर्ध्य लैम्डा। एच जो है प्लांक नियतांक है, सी प्रकाश का वेग है और जो लैम्डा है ये हमें दर्शाता है कि देहली तरंग दैर्ध्य को तरंग दैर्ध्य या फिर तरंग दैर्ध्य को बोल सकते हैं। तो हमारे पास फाई का मान दिया है और हमें तरंग दैर्ध्य का मान ज्ञात करना है, तो इसको इधर पक्षांतर कर देते हैं। तरंग दैर्ध्य लैम्डा बराबर हो जाएगा एच सी बटे फाई। अब हम लोग इस सूत्र में मान रख देते हैं और तरंग दैर्ध्य को ज्ञात करेंगे तो लैम्डा बराबर हो जाएगा प्लांक नियतांक का मान होता है छह दशमलव छह दो गुणित दस की घात ऋण चौंतीस जूल सेकेंड। यहाँ पे फिर गुणित हो जाएगा प्रकाश की चाल तीन गुणित दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड बटे कार्यफलन का मान है पाँच गुणित एक दशमलव छह गुणित दस की घात ऋण उन्नीस। अब हम लोग इसको आगे हल करते हैं। देखिए दस की घात ऋण उन्नीस ऊपर जाएगा, धनात्मक हो जाएगा, इसके साथ ये गुणा होगा और ये बना लेगा दस की घात सत्ताईस, फिर इससे घटेगा, उसके बाद तीन का गुणा इससे कर देंगे, फिर पाँच का गुणा एक दशमलव छह से करके भाग देंगे तो हमारे पास यहाँ पे तरंग दैर्ध्य लैम्डा बराबर हो जाएगा। इसका यहाँ पे हमें लगभग मान प्राप्त होगा दो हजार पाँच सौ गुणित दस की घात ऋण दस मीटर। एक्चुअल में हमें इसका जो मान मिलता है दो हजार चार सौ पचासी हमें प्राप्त होता है, ठीक है। तो उसको हम लोगों ने लगभग इसको पच्चीस सौ कर लिया है, तो हमारे पास तरंग दैर्ध्य का मान हो गया है यहाँ पे दो हजार पाँच सौ दस की घात ऋण दस मीटर है, उसको हम लोग एंगस्ट्रॉम में परिवर्तित कर लिया, हमने तरंग दैर्ध्य को एंगस्ट्रॉम में परिवर्तित कर लिया। इसके अनुसार देखते हैं कि कौन सा विकल्प जो है वो सही होगा। ए दो हजार दिया है, गलत हो जाएगा। बी पच्चीस सौ एंगस्ट्रॉम बिल्कुल सही है। सी गलत है।
डी भी गलत हो जाएगा। हमारा सही विकल्प है यहाँ पे बी। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।